यूपीय की सक्त धाराय लगता दिल्ली पुलिस ने चारों आरोपियों पर कड़ी करवाई भी कर दिये सबसे हैं बात पुलिस ने कोट में ये भी कही है कि संसत की स्रक्षा में वी चूप के पीछे किसी आतंकी संगठन का भी आत हो सकता है और पुलिस के मताबिक यही वज़ा है कि इस मामले में जाँच पूरी होने से पहले कुछ कहना मुश्किल है पुलिस के मताबिक घतना में आतंकी संगठन का हाथ हो सकता है पुलिस में कोट में ये भी कहा कि जिस प्लानिंग से पूरी घतना का अउन्जाम दिया गया वो किसी आम आदमी के बस की बात नहीं है इसलिए पुलिस को शक है कि इन आरोपियों के पीछे कोई बड़ी ताकत या कोई बड़ा संगठन शामिल हो सकता है दिले पुलिस के मताबिक वो रिमांट के दौरान आरोपियों को गुरगराम और मैसूर लेकर जाएगी क्योंकि इन दोनों शहरों का कनेक्शन घटना की प्लानिंग से होने का शक है इसके अलावा आरोपियों को लखनव भी ले जाये जाएगा जहांसे जूते खरीदे गए थे यही नहीं आरोपियों को स्मोक बंब की जांच के लिए मुंबई भी ले जाये जाएगा और उसे वजह से संसत की सुरक्षा में भी कई बदलाव किये गए हैं और उनसे अब एंट्री पहले की तरह नहीं होगी बलकि अलग अलग लोगों के लिए एंट्री के अलग अलग गेट तयका कर दिये गा है इनी बदलावों के वज़े से मेखाले के सीव कुनार्ट संग्मा को पैदे चल कर संसत भवन में जाना पड़ा संसत के गज द्वार से केवल प्रधान मंत्री के एंट्री होगी उनके अलावा ये गेट किसी के लिए भी नहीं खुला जाएगा हांस द्वार का इस्तिमाल के वर लोग सभा स्पीकर के लिए किया जाएगा इसी तरह आश्वदार का इस्तिमाल राजी सभा च्वेर्मेंट की एंट्री के लिए होगा जबकि संसतों और मंत्रियों की एंट्री संसत के मकर द्वार से होगी मीडिया कर्मियों की संसत में entry अब गरूर द्वार से होगी जबके मुखय मंत्रियों और अधिकारियों के लिए गरूर द्वार और शारदूर द्वार होगा इतना ही नहीं सुरक्षा जांच में भी कुछ कड़े बदलाव किये गए है और संसद में दाखिल होने वाले लोगों के जूते उतरवा कर भी जाच की गई संसद की सुरक्षा के लिए पहले से कहीं ज्यादा सक्त प्रोचुकॉल बनाए गए इनका पालन भी शुरू कर दिया गया है संसद में विजिटर गालरी में पहुचने वाले लोगों पर भी चर्चा हुई है खुद रक्षा मत्री राजना सिंग ने संसद इस पर जवाब दिया और संसदों से पास जारी करते वक्त साबधान रहने की अपील की संसद को जादा सुरक्षित बनाने पर मन्थन हो रहा है इसलिए फैसला लिया गया है कि विजिटर गालरी के आगे शीशा लगाया जाएगा ताकि भविश्य में विजिटर गालरी में बैठा कोई शक्स हूद ना पाए इसके लावा एएपोर्ट की तरज पर संसद में बोडी स्कैरिंग मशीने लगाई जाएंगी इसके लावा संसद में सुरक्षा कर्मियों की गिनिती बढ़ाने का तैसला लिया गया है और पीच एक बहुत बड़ी खबर सामने आ रही है इसके बड़ी खबर सामने आ रही है जिनके जवाब तलाशे जा रहे हैं आपको ये भी बता दें कि 15 दिन की रिमांड मांगी गई थी दिली पुलिस की तरफ से लेकिन 7 दिन की पुलिस रिमांड अभी फिलाल पुलिस को मिली है जिनमें संसद के दोनों सदरों के सदर से शामिल है इन 15 संसदों पर संसद में अनुशासन हीनिता का आरोप लगा हालकि संसद में हंगामा करने वाले संसदों के तुल्ला सरकान ने उन्हीं आरोपियों से की है जो एक बिन पहले विजिटर गैल्लवरी से कूदे थे हालकि कॉंगरेस के निशाने पर बीजेपी की संसद प्रताप सिमा भी है जिनके सिफारिश पर आरोपियों को संसद में एंट्री मिले थी कॉंगरेस ने ताउने बैंगलूरू में बीजेपी संसद के पोस्ट्रों की चपपल से पिटाई की है इतना ही नई तस्विरों में प्रताप सिमा के हाथ में आतंक्यों के तरह बंदूग तक दिखाई गई और उन्होंने रोते हो ये दावा किया कि उनका बेटा सागर बेकसूर है अपने बेटे के लिए उनकी आँखों से लगतार आंसु गिरते रहे रोने की वज़े से उनका गला बुरी तरह से भर गया और वो भरे गले के साथ ही सागर के निर्दोश होने की बात कहती रही इस दुरान वहाँ पर उनकी बेटी पास में बेटी रही जो अपनी मा को लगातार चुप कर वाती नजर आई घरवालों के बुतावे पिछले तीन महीने से सागर लखनव में ए रिक्षा चलाने का काम कर रहा था और वो घटना से दो दिन पहले दिल्ले में किसी प्रदशन में श्चामिल होने की बात कहकर घर से निकला था लखनव से पहले वो बैंगलूरू में करीब दो साल रहा पुलिस सूत्रों के मताबिक बैंगलूर में रहने के दोरान ही उसकी मुलाकात कन्दाचा के मैसूरू में रहने वाले मनुरंजन से हुई थी और वो रोरू कर अपनी बेटी को निर्दोश बताती रही न्यूज एटिन की टीम से बाच्चुत कने के दोरान उनकी आँखों से आंसू की धार फूट पड़ी दिल का दर बया करते हुए उनकी आवाज भरी हुई थी और फिर उनकी आँखों से आंसू गिरने लगे बेटी को याद करके वो बिलक पड़ी आंखों से गिरते अपने आंसों को छुपाने के लिए उन्होंने अपना चेहरा कपड़े से ठंक लिया बाद में उन्होंने दावा किया क्योंकि बेटी ने इतना बड़ा कतम मजबूरी में उठाया क्योंकि कई डिगरियां हासल करने के बार भी उसकी नौकरी नहीं लग पा रही थी जानकारी के मुताबक नीलम पिछटे 6 महिने से हिसार मे रहकर हरियाना सिविल सर्विस की तयारी कर रही थी लेकिन 25 नमबर को उसने अपना कमरा खाली कर दिया था हालनकि इसकी जानकारी उसने घरवालों को नहीं दी थी और नाहीं वो अपने घर जीन्द लोटी थी उसके इशारे पर संसत के अंदर अंजाम दी गई इस घटना ने पूरे देश को ही जगजोर कर रख दिया संसत के अंदर आरोपी सागर और मनोरंजन ने न सिर्फ घुसपैट की बलकि दोनों दर्शक दिरगा से लोकसभा की कारवाही के दोरान खूद गए जब उन्हें पकरने की कोशिश की गई तो उन्होंने वहाँ कलर स्प्रे कर देहशत प्यला दी इस घटना के बाद लोकसभा के अंदर मौजू तमाम संसत बुरी तरह से घबरा गए क्योंकि कलर स्प्रे करने के बाद पूरे हॉल में पीले रंग का धुआ छा गया हलाकि बाद में किसी तरह दोनों आरोपियों को संसतों ने पकड़ लिया और उनकी पेटाई भी कर दी दल्ली पुलिस के सूत्रों के मताबिक संसत के सुरक्षा में सेंध लगाने की साज़िश रशने वाला या ये कहें कि इस पूरी साज़िश का मास्टर माइंड ललिट जा है पुलिस के सूत्रों का ये भी दावा है कि संसत के अंदर और बाहर प्रदर्शन करने वाले चारो आरोपी उसी किसम पर कुमित है और पुलिस सूत्रों का ये बड़ा दावा है कि घटना से पहले ललित ने चारों के फोन अपने पास रख लिये थे शक है कि उसने मोबाइल फोन में मौजूद इस साजिश से जुरे सबूतों को मिटा दिया हाला कि दिल्ली पुलिस की टीम इस घटना की पूरी साजिश से परदा उठाने में जुटी है इसके लिए संसत की सुरक्षा में सेंध लगाने वाले चारों आरोपियों से पुष्टाच की जा रही है सूत्र बताते हैं कि पुष्टाच में चारों आरोपियों ने बेरोजगारे, किसानों की समस्या और मणिपूर की समस्या पस सरकार का ध्यान दिलाने के मकसद से इस घटना को अंजाम देने का दावा किया हाना कि सुरक्षा एजिंसियों को इनकी बातों पर यकीन नहीं है क्योंकि शक यह है कि इस घटना की पीछे कोई बड़ा मकसद हो सकता है इसका पता लगाने के लिए आरूपियों के मुबाइल फोन की जांची जरूरी है और सूत्र बताते हैं कि ललित और उसके साथियों ने भगस सिंग से प्रभावित होकर इस घटना को अंजाम दिया ताकि पूरे देश का ध्यान उनकी और आकरशित हो सके सूत्रों का दावा है कि जांच के दौरार सुरक्षा एजन्सियों को पकड़े गए आरोप्यों के किसी भी आतंकी संगटन से जुड़े होने के सभूत नहीं मिले लेकिन इसके बाद भी पॉलिस और सुरक्षा एजन्सिया हर अंगिल को खंगालने में जुटी भी है और पुलिस सूत्रों के मुताबिक पूश्टाच में आरोपियों ने बताय कि ललित के कहने पर इस घटना के लिए 13 दिसंबर का दिन तैक किया गया था ये वो दिन है जो दिन ठीक 22 साल पहले संसत पर आतंकियों ने हमला किया था और उस आतंकी हमले में 9 लोग शहीद हो गए थे मतलब जानबूश का ललित ने इसी दिन संसत में स्मोक कलर अटाक की प्लानिंग की थी सूतरों की बताविक घटना को अंजाम देने से दो दिन पहले ललित नहीं सभी को गुरुग्राम बुलाया था और सारे लोग दिल्ली के नजदी गुरुग्राम में विशाल उर्फ विकी के घर पर रुके थे और पुलिस सूतरों का ये बड़ा दावा है कि जिस वक्त उसके साथियों ने इस घटना को अंजाम दिया उज़रान आरूपी लले संसत के परिसर में ही मौजूद था मतलब संसत के अंदर स्मोक कलर अटैक और ठीक उसी वक्त संसत के बाहर हो रहे प्रुदर्शन पर ललित नज़र बनाए हुए था दावा किया जा रहा है कि वो लोगों की भीड में छिपा हुआ था और संसत के बाहर अपने साथी नीलम और अमोल के पृदर्शन का वीडियो बना रहा था सूतर ये भी बताते हैं कि संसत के बाहर ललित ने जो स्मोक कलर अटाक हुआ था उसका वीडियो अपने फोन पर मनाया और फिर उस वीडियो को सोशल मीडिया पर अपलोड कर दिया लेकिन जैसे ही सुरक्षा एजिंसियों ने अपने जाज परताल शुरू की तो वो फरार हो गया और 13 दिसंबर की रात उसने रादिस्थान के नागौर में एक होटेल में चिपकर बिटाई और इसकी अगले दिन वो वहाँ से दिल्ली लौट आया और सरेंडर कर दिया और पुले सूत्रों के मुताबेक आरोपी लले जाने संसत के अंदर और बाहर होए स्मोक अटाक की गटना का एक विडियो अपने दोस्त निलाक्ष को बेजा था मुताबेक निलाक्ष कॉलकता में साम्मे वादिस सुभाष नाम से केंजियो चलाते हैं संसत की सुरक्षा में सेंध लगाने की इस घतना के बाद निलाक्ष सामने आ गए उनके मुताबेक इसी साल अप्रेल में कॉलकता में एक कारिक्रम की दोराद उनकी लले से मुलाकात हुई थी सूतर बताते हैं कि दिसंबर महीने में निलाक्ष के एंजियो में एक मीटिंग होनी थी लेकिन जैसे ही ललेत को इसका पता चला तो उसने मीटिंग को 12 दिसंबर से पहले करने की सलहा दे दी इसी वज़े से या शंका जताई जा रही है कि ललेत काफी वक्त से इस खटना को अंजाम देनी की तैयारी में था सूतरों के बतावी कारूपी ललेत ने संसद हमले के तुरंद बाद निलाक्ष से संपर्क किया था घटना के बाद दोपैर करीब एक बज़े उसे संसद में घुसपैट का एक वीडियो निलाक्ष को भेजा था निलाक्ष का दावा है कि वो समय कॉलेज में थे और इसलिए उन्होंने वो वीडियो नहीं देखा